Hello everyone, Raisha'skitchen में आप सभी का स्वागत है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, आज मैं जो रेसिपी लेकर आई हूँ वो रेसिपी तो नहीं कह सकती, लेकिन ये बहुत ही हेल्दी ड्रिंक है और इतना हेल्दी है और बहुत ही फ़ायदेमंद है हमारे सेहत के लिए। तो चलिए इसे हम बना लेते हैं और साथ ही साथ इसके जितने भी फ़ायदे हैं मैं आपके साथ शेयर कर लेती हूँ फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, आज मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ jaukapaani. तो ये फ्रेंड्स जौ है और जौ हमारे सेहत के लिए बहुत बहुत फ़ायदेमंद है। इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं हमारे हेल्थ के लिए। तो जौ को हमारे डाइट में हमेशा हमको शामिल करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, जौ की जो तासीर होती है वो बहुत ठंडी होती है, इसीलिए समर सीजन्स में हमको इसको लेना चाहिए। तो पेट से संबंधित बहुत सारे समस्याएँ होती हैं, उससे भी हमको jaukapaani हमको कंज्यूम करने से बहुत फ़ायदा मिलता है। तो जौ को हम यहाँ पर Barley कहते हैं और अंग्रेज़ी में भी इसको Barley करके ही बोलते हैं और हिंदी में हम इसको जौ करके बोलते हैं। तो जौ का आटा, jaukapaani, सब तरह से हम इसको यूज़ कर सकते हैं। तो मैं आपके साथ आज इसका एक ड्रिंक शेयर करने वाली हूँ। वैसे कई जगहों पर इसका आटा भी यूज़ करते हैं फ्रेंड्स रोटी बनाने के लिए। तो इसमें बहुत सारे मिनरल्स और विटामिन्स भी होते हैं और एंटीऑक्सीडेंट्स भी इसमें बहुत होते हैं जो हमारे सेहत के लिए बहुत बहुत फ़ायदेमंद है और हमको अपने डाइट में इसे रेगुलर यूज़ करना चाहिए। तो हम यहाँ पर ले लेंगे एक या दो बड़े चम्मच Barley. तो जितने लोग आप कंज्यूम कर रहे हैं Barley का वाटर, उस हिसाब से हम एक जन के लिए एक टेबलस्पून Barley सीड्स काफ़ी हैं। तो इसको मैंने एक बार अच्छे से धो लिया है। इस पे जो डस्ट वगैरह, डस्ट पार्टिकल्स होते हैं वो चले जाएँगे। धोने के बाद इसको मैं क्या करूँगी, एक हम लोग बड़ा बर्तन ले लेंगे या चाय बनाने वाला बर्तन ले लेंगे। उसमें मैंने ले लिया है पानी। तो गैस का फ्लेम मैंने ऑन कर लिया है और बिल्कुल लो रखा है और इसमें मैंने डाल लिया है डेढ़ लीटर के करीब वाटर और इसमें मैं डाल रही हूँ धुली हुई जो हमारी Barley सीड्स हैं वो, और दोनों को हम धीमी आंच पे कम से कम 30 से 35 मिनट तक हम इसको उबाल लेंगे ताकि इसका जो अच्छे से इसके जूसेस सारे इसमें उतर जाए। तो हम इसी तरह इसको छोड़ देंगे और धीमी आंच पे इसको अच्छे से उबलने देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, धीरे धीरे ये उबलेगा और मैं इसको आपके साथ शेयर कर लूँगी। इस तरीके से इसमें उबाल आने लगेगा धीरे धीरे। तो बहुत ही थोड़े फ्लेम में मैंने इसको उबाला है इस तरीके से। तो बहुत बचपन से ही हमको जो मॉम थी हमको उबाल के ऐसे पिलाती थी। पेट में गर्मी वगैरह है या आपके शरीर का तापमान ज़्यादा हो गया है तब भी आप इसको कंज्यूम कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए इस तरीके से धीरे धीरे ये फूलने लगेंगे हल्के हल्के और इसमें इस तरीके से उबाल आने लगेगा। तो धीमी आंच पे मैं इसी तरीके से इसको उबालती रहूँगी।
jaukapaani के साथ साथ हम जौ का आटा भी पिसवा सकते हैं और उसकी रोटी हम डेली कंज्यूम कर सकते हैं। आप गेहूँ के आटे के साथ जौ का आटा मिक्स करके रोटी बनाइए और उसमें ढेर सारे फाइबर्स आ जाएँगे और बहुत सारे विटामिन्स और मिनरल्स आ जाएँगे जो हमारे हेल्थ के लिए बहुत बहुत फ़ायदेमंद होता है फ्रेंड्स। तो जौ में vitamin B complex, iron, calcium, magnesium, manganese, selenium, zinc, copper, protein, amino acids और बहुत सारे डाइटरी फाइबर्स होते हैं और एंटीऑक्सीडेंट्स भी होते हैं जो हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छे हैं और फ़ायदेमंद हैं। तो धीरे धीरे ये उबलने के साथ साथ ये देखिए इस तरीके से फूल गए हैं और पानी का रंग भी हल्का हल्का गुलाबी रंग में आ चुका है इस तरीके से। तो अच्छी तरीके से हम इसको उबाल लेंगे। जब तक ये सीड्स बिल्कुल एकदम सॉफ्ट ना हो जाए तब तक इस तरीके से मैं इसको उबाल लूँगी फ्रेंड्स। और इसका पानी आधा हो जाएगा तब तक हम इसको उबाल लेंगे। इससे इसमें बहुत सारे विटामिन्स और मिनरल्स आपके जो आ जाएँगे पानी में। देखिए अब ये अच्छे तरीके से फूल चुके हैं। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगी, गैस को बंद कर दूँगी और इसको थोड़ा सा ठंडा होने दूँगी और इसके बाद हम इसको कंज्यूम कर सकते हैं इस तरीके से। तो चाय के बदले हम हर शाम को इस तरीके से barley water समर्स में कंज्यूम करेंगे तो हमारी हेल्थ बहुत ही अच्छी रहेगी फ्रेंड्स और हमारा शरीर का तापमान भी बिल्कुल ठंडा रहेगा। तो इस तरीके से हमने इसको छान लिया है और पानी हम थोड़ा सा ठंडा करके भी इसको पी सकते हैं या फिर हम इसको सूप की तरह गर्मा गर्म भी पी सकते हैं। तो आप थोड़ी सी मिश्री भी इसमें मिला सकते हैं या फिर आप थोड़ा सा जीरा पाउडर और नमक डाल के भी इसे पी सकते हैं। आप काली मिर्च का पाउडर भी इसमें ऐड कर सकते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा जीरा पाउडर ऐड किया है। तो आप इसके बदले इसमें मिश्री भी मिला के पी सकते हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पर मैंने थोड़ी सी जानकारी जो मुझे पता थी मैंने आपके साथ शेयर की। आपको वीडियो कैसा लगा फ्रेंड्स कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना फ्रेंड्स और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा मेरे चैनल को। और फ्रेंड्स आप भी अपने डाइट में ज़रूर jaukapaani को ऐड करना फ्रेंड्स, इससे आपकी लाइफ भी बहुत हेल्दी और हैप्पी रहेगी। Bye bye friends.